मेरी अपनी सबकी है ये, मेरी अपनी सबकी है ये, आज ही नहीं कल की है ये, अपने हक अधिकार दिलाती आपकी बातें, आपकी बातें, आपकी बातें, आपकी बातें।
दर्शकों नमस्कार। दूरदर्शन छत्तीसगढ़ के सजीव प्रसारण में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कार्यक्रम आपका अपना है, आपकी बातें। और कार्यक्रम की आज की इस कड़ी में जिस विषय पर हम बात करने जा रहे हैं वो भी हम आपको बता दें, सही पोषण देश रोशन, इस विषय पर हम बात करेंगे। और बतौर विशेषज्ञ हमारे साथ हैं न सिर्फ रायपुर के बल्कि छत्तीसगढ़ के जाने माने वरिष्ठ चिकित्सक डॉक्टर अजय सहाय जी। सहाय साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत आपके अपने इस कार्यक्रम में। आप कार्यक्रम में कई बार आए हैं और आज सही पोषण देश रोशन इस विषय पर आपकी जो सलाह है, आपकी जो मशवरे हैं वो हमारे दर्शकों के लिए काफ़ी उपयोगी साबित होंगे। तो आपका स्वागत करते हुए मैं अपनी बातचीत यहीं से शुरू करना चाहूँगा कि एक सामान्य व्यक्ति को पोषण के लिए आहार के साथ में क्या कुछ लेना ज़रूरी है।
कुछ चीज़ें मैं पहले आपको बताना चाहूँगा जो सबको जानना ज़रूरी है कि हमारे देश में जो भी हम अनाज पैदा करते हैं और सब्जियां पैदा करते हैं, दुग्ध उत्पादन होता है।
ज़रूर। जी।
दुनिया में हम उत्पादन के क्षेत्र में, खाद्य पदार्थों के क्षेत्र में दूसरे नंबर पर हैं।
यस।
और कुछ चीज़ें जैसे हमने दुग्ध उत्पादन बोला, सब्जी उत्पादन बोला, मछली उत्पादन बोला, इसमें हम शीर्ष स्थान पर हैं।
हम्म।
उसके बाद भी आपने सुना होगा कि हमारे देश में अभी भी 20 से 22 करोड़ लोग कुपोषण या भूखमरी के शिकार हैं।
हम्म।
तो जब हम उत्पादन में सर्वश्रेष्ठ हैं और उसके बाद हमारे देश में लगभग चौथाई प्रतिशत जनसंख्या आज भी कुपोषण या भोजन की कमी से या भूखमरी से जूझ रही है, भूखे सो रही है, तो इस बात पर चिंता करने की और विश्लेषण करने की बहुत ज़रूरत है।
हम्म।
होता यह है कि हमारे पास भोजन बहुत है, ठीक है, हम उत्पादन करते हैं, लेकिन हम जो भोजन करते हैं, जिसका कितना करते हैं क्वांटिटी, वो ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है।
जी। हम्म। हम्म।
बात यह है कि हम क्या खाते हैं, किस तरह का खाते हैं, मतलब क्वालिटी।
क्वालिटी ज़रूरी है।
हाँ, तो क्वांटिटी अलग चीज़ है, क्वालिटी अलग चीज़ है।
यस। बिल्कुल सही।
तो हम जो भोजन करते हैं, कभी उसमें नमक ज़्यादा है, कभी उसमें मैदा बहुत है, कभी उसमें फैट्स बहुत ज़्यादा हैं, ट्रांस फैट है, सैचुरेटेड फैट है।
हम्म।
तो इस तरह का जो भोजन हम करते हैं ये कुपोषण की श्रेणी में आते हैं। तो इससे शरीर को फ़ायदा नहीं होता, बल्कि शरीर बीमार हो जाता है।
जी जी।
तो एक संतुलित आहार की परिभाषा ये होती है कि जिसमें आपको मैक्रोन्यूट्रिएंट्स और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स पर्याप्त मात्रा में हो, मतलब शरीर को जितना कार्बोहाइड्रेट चाहिए, फैट चाहिए, प्रोटीन चाहिए और जितने मिनरल्स चाहिए, उतनी मात्रा में अगर हम लेंगे तभी हमारा शरीर स्वस्थ रहेगा, और जब हमारा शरीर स्वस्थ रहेगा तभी हमारा समाज समृद्ध होगा, हम समृद्ध होंगे।
आगे बिल्कुल सही कहा आपने डॉक्टर साहब। आपने उत्पादन वाली जो बात बोली है, मैं उसी में थोड़ा सा आगे आना चाहूँगा कि आज कृषि के क्षेत्र में हम लोग काफ़ी आगे हैं, बहुत आगे हैं।
जी।
और निश्चित तौर पर उस विकास के मद्देनज़र बहुत सारे जो फसलें हैं उनको बहुत बेहतर उत्पादन के लिए हम केमिकल्स का इस्तेमाल कर रहे हैं, फर्टिलाइजर्स का इस्तेमाल कर रहे हैं। क्या ये उस सुपोषण और कुपोषण के बीच की एक महत्वपूर्ण कड़ी है जो लोगों को नहीं पहुंच पा रहा है एक अच्छा आहार?
देखिए, आपने दो चीज़ें कही हैं, पहुँच नहीं पाना मतलब ट्रांसपोर्ट होता है, जो कि आपका मंडीकरण, भंडारण आप कैसा करते हैं, और आपने योजना बनाई, योजना बनाना अच्छी बात है, लेकिन योजना लागू आपने कैसे की?
हम्म।
आपके पास मंडियों में अनाज पड़ा है, गवर्नमेंट हमारी इतनी मेहरबान है कि जो अक्षम लोग हैं उनको मुफ्त में आप खाद्य पदार्थ सप्लाई कर रही है, लेकिन क्या हम निष्ठावान रहे?
हम्म।
क्या हमने ईमानदारी से भोज्य पदार्थ, खाद्य पदार्थ उन तक पहुँचाए? कई बार ऐसा होता है कि हमारे पास स्टॉक पड़े, हम भी देखते हैं कि पड़े पड़े ख़राब हो गए और पहुँच नहीं पाया, तो और जब पहुँचा तो इतना लेट हो गया कि वो ख़राब होने लगा, और उसको ख़राब होने से रोकने के लिए हमने उसमें कीटनाशक मिलाए।
हम्म। हम्म। जी।
यही कहानी आपकी ये खेती में है। आप इसीलिए बहुत ज़्यादा हम अभी औद्योगिक ये जो खेती कर रहे हैं, हम इसे बोलते हैं कि आप जो है ना ये जैविक खाद डालिए, जैविक खेती की तरफ हम बढ़ रहे हैं, क्योंकि जो भी हम आर्टिफिशियल रसायन डालते हैं कीटनाशक से बचाने के लिए और खेती ख़राब मत हो उसके लिए, ये बहुत ख़राब करते हैं शरीर को।
हम्म। जी।
ये शरीर के हमारे जो एंडोक्राइन सिस्टम है इसको ये पूरी तरह से छिन्न भिन्न करते हैं केमिकल्स।
हम्म।
यही बात है आपकी गाड़ियों से जो प्रदूषण निकलता है धुएं के रूप में, फैक्ट्रियों से जो आपके जो केमिकल्स निकलते हैं, हाइड्रोकार्बन निकलते हैं, यही कुछ कहानी स्मोकिंग जो हम करते हैं उससे होती है। स्मोकिंग आप करते हैं, ठीक है, आप जो धुआं छोड़ते हैं आपके इर्द गिर्द दस मीटर में बैठे वाले लोग भी अब बिना बात उनको गिफ्ट में मिल जाता है स्मोक का, स्मोक के जहर जो से पाए जाते हैं, रसायन होते हैं, गैसें होती हैं, तो ये सब केमिकल हमारे शरीर की जो हार्मोन प्रणाली है इसको छिन्न भिन्न करते हैं।
उससे अफेक्टेड होते हैं। बिल्कुल। हम्म।
इसीलिए इनको हमने जो है ना एनवायरमेंटल हार्मोन कहा है। जब ये हमारे शरीर को छिन्न भिन्न करते हैं तो आपने देखा होगा लाइफ स्टाइल डिसीजेस डेवलप हो रही हैं। अब पहले देखिए डायबिटीज़ एक बुढ़ापे की बीमारी थी, पचास साठ साल के बाद आती थी, आजकल बहुत ही कम उम्र में आ रही है।
हम्म। जी, जी।
लोगों में नपुंसकता बहुत जल्दी आ रही है, आपने देखा होगा, लोगों में मोटापा आ रहा है, लोग बीमार जल्दी हो रहे हैं, लोगों की जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी कम हो रही है।
हम्म।
ये सब जो आपके जो कीटनाशक है और जो प्रिजर्वेटिव है, केमिकल खातू है, खाद है, इसी सब के दुष्परिणाम की वजह से हो रहा है।
डॉक्टर साहब आपने बिल्कुल सही कहा और मैं मैं समझता हूँ कि जो सुपोषण के लिए ज़रूरी चीज़ें हैं उस पर हम सीधे-सीधे बहुत अच्छी बात अपने दर्शकों तक पहुँचा पा रहे हैं। अब मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि जो गर्भवती माताएं हैं वहाँ से विशेष तौर पर ये कहा जाता है, चूँकि आप वरिष्ठ चिकित्सक हैं, आप जानते हैं उन चीज़ों को और दर्शकों को बता भी पाएंगे, क्या वजह है कि गर्भवती माता जब गर्भ का धारण करती वहाँ से सुपोषण के लिए उसे बहुत ज़्यादा केंद्रित किया जाता है और कोशिश की जाती है कि उसे और उसके होने वाले बच्चे को वहाँ से सुपोषण मिलना शुरू हो जाए। तो क्या आ, लगता है कि
नारी जननी है, इस दुनिया की, इस धरती की सृष्टि करता है।
वही सृष्टि को जन्म देती है। अगर जन्म से ही शुरुआत गड़बड़ हो गई तो आगे फिर सृष्टि किस रूप में होगी बताने की आवश्यकता नहीं, आप उसकी कल्पना कर सकते हैं।
जी।
तो डे ज़ीरो से जिस दिन जल्दी जल्दी पता चले कि कोई गर्भ माता गर्भवती हो गई है या शीज करेंग गर्भ धारण कर लिया है, तो उसी दिन से उसके खान पान पे ध्यान देना चाहिए।
हम्म।
क्योंकि डे ज़ीरो से जब आप खान पान पे ध्यान देंगे तो आप सिर्फ माँ को स्वस्थ रखना हमारी जिम्मेदारी नहीं है, जितनी जिम्मेदारी हमारी माँ को स्वस्थ रखना है उससे भी कहीं ज़्यादा जिम्मेदारी जो एक ईश्वर की सबसे शानदार कृति का क्रिएशन हो रहा है, गर्भ में पल रहा शिशु है, उसका स्वस्थ होना बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
तो जिस दिन पता चले कि बच्चे कि कोई महिला गर्भ धारण कर ली है, उस दिन से उसको जो है ना संतुलित आहार देना चाहिए ताकि गर्भ में पल रहा जो शिशु है उसको पर्याप्त मात्रा में पोषण मिले और जब वो पैदा हो तो किसी भी तरह की उसमें शारीरिक विकलांगता ना हो। अगर किसी तरह की भी शारीरिक या मानसिक विकलांगता हुई तो फिर वो हमेशा उसका जीवन खराब होता है। तो सिर्फ माँ का ही ध्यान नहीं रखना है, वो एक सृष्टि की रचना करने जा रही है, तो जो सृष्टि रचना जा रही है वो पूर्ण स्वस्थ होनी चाहिए।
हम्म।
इसलिए गर्भ धारण करते ही साथ पूरा ध्यान केंद्रित किया जाता है कि माँ के साथ साथ गर्भ में पल रहे शिशु की भी सुरक्षा और उचित पोषण, संतुलित आहार उसको अंदर बैठे बैठे मिले।
जी डॉक्टर साहब, अब यहाँ पर एक ज़रूरी बात यह भी आती है कि शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों की अगर हम बात करें तो चूँकि हमारा छत्तीसगढ़ भी आदिवासी बहुल क्षेत्र है और ग्रामीण क्षेत्र यहाँ पर बहुत ज़्यादा हैं, शहरी क्षेत्रों में तो ख़ासतौर से ये जितनी सुविधाएं हैं मिल रही हैं और इसमें भी कोई शक नहीं कि पिछले एक दशक में, डेढ़ दशक में सरकार ने जो योजनाएं चलाई हैं वो ग्रामीण क्षेत्रों तक भी सुपोषण के तहत और स्वास्थ्य सुविधाएं सब पहुंच रही हैं। बावजूद इसके ग्रामीण क्षेत्रों में थोड़ा सा कुपोषण की समस्या ज़्यादा दिखाई देती है, क्या वजह मानते हैं उसकी?
अगर आप गांव और शहर की तुलना करें तो वैसे तो तुलना नहीं करनी चाहिए, दोनों का जीवन बिल्कुल अलग-अलग है। और ये कहना कि गांव के लोग ज़्यादा कुपोषित हैं, इस पर मैं बाद में बात करूंगा। लेकिन एज ए डॉक्टर जो मैं पाता हूं कि आज शहर में रहने वाले लोग भी अगर आप कहेंगे कि सुपोषित हैं तो ये बहुत हद तक सही नहीं है, क्योंकि उसका कारण मैं आपको बता दूं कि आज किसी के पास समय नहीं है।
हम्म। नहीं है।
प्रतियोगिता का जो है ना ये दौर चल रहा है। माँ अलग नौकरी करने जा रही है आर्थिक संकट के चलते, पिताजी अलग जा रहे हैं और बच्चे आपके जो है ना स्कूल जा रहे हैं। माँ बाप को टाइम नहीं है कि बच्चों को आप जो है ना ये सब बताएं। घर में जो खाना पका रहा है, जो कुक है हमारी या जो हमारा शेफ़ है, उसको हमने कोई ट्रेनिंग आमतौर पर नहीं दी है। उसको मालूम है अगर अच्छा भोजन नहीं बनाऊंगी तो उसको जो है ना भला बुरा सुनना पड़ेगा। तो वो जो भी खाना बना रही है उसे खूब तेल डाल रही है, खूब मिर्च है, खूब नमक डाल रही है, या फिर हम जो खाना घर में नहीं खा पा रहे हैं वो हम बाहर में हमारे बच्चे खा रहे हैं।
हम्म।
Ready to eat food, junk food क्या है, ये सब कुपोषित भोजन की श्रेणी में हम उनको गिनते हैं शहर में रहने वालों के लिए।
हम्म।
दूसरी सबसे बड़ी समस्या क्या है कि आपका ये खाना जल्दी बन जाता है तो हम बोलते हैं बाहर में खा लो।
हम्म।
और कंपनियां भी अगर अच्छे बहुत ज़्यादा स्पाइसी नहीं बनाएँगे, टेस्टी नहीं बनाएँगे तो उनकी बिक्री नहीं होगी।
हम्म। हम्म।
तो ये जो बच्चे खा रहे हैं शहर में रहने वाले, ये बहुत ज़्यादा कंप्यूटर पे खेल रहे हैं, एसी में रहते हैं, खेल खेल रहे हैं लेकिन उंगलियों से खेल रहे हैं कंप्यूटर पे। वो मैदानी खेल अब ख़त्म हो चुके हैं, टाइम नहीं है किसी के पास, मैदान भी नहीं है।
हम्म।
और ये जो जंक फूड और आपके जो ड्रिंक्स हैं ये सब ले रहे हैं और शारीरिक निष्क्रियता है, तो ये भी एक तरह से कुपोषित हैं जो मोटापे के और नाना प्रकार की लाइफ स्टाइल डिसऑर्डर के शिकार हो रहे हैं।
हम्म।
आपने गाँव की बात की, गाँव में खुली हवा है आज भी।
हम्म।
हम उन गाँव की बात नहीं कर रहे जहाँ कंक्रीट के जंगल खड़े हो गए। आज भी मैंने देखा, पूरे छत्तीसगढ़ में देखा, अबूझमाड़ तरफ जाइए आप, बस्तर में जाइए, बहुत बढ़िया ग्रीनरी है वहाँ पर।
हम्म हम्म।
तो वहाँ के लोग कुपोषित इसलिए अज्ञानता की वजह से।
हम्म।
वहाँ रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि हमने जो अनाज पहुँचाना वो पहुँचा नहीं, या फिर आपने उनको ट्रेनिंग दी, अज्ञानता, कई बार अंधविश्वास होता है, कई बार उनकी मान्यताओं को आप छेड़छाड़ नहीं कर सकते, सुनने को तैयार नहीं है।
हम्म, जी हाँ जी।
उनको जो आप उनको लाख बोलिए थोड़ी सब्जी खा लो आप, साथ में थोड़े फल लो, नहीं, उनको तो बासी भात वो खाना ही पसंद है, क्योंकि उनकी जीभ उसी में संतुष्ट रहती है।
जी जी जी।
छोटी सी जीभ को संतुष्ट करने के लिए कुछ भी करते हैं।
हम्म।
मैंने कई बार देखा इनके खाने में अचार बहुत होता है, मिर्चों की चटनी बहुत ज़्यादा होती है और इनको हरी सब्जियों का अभाव होता है, फलों को इनको ज़्यादा ज्ञान नहीं होता कि कितने ज़रूरी हैं, उपलब्ध है तो भी नहीं खाते। तो उसके लिए हमको इनकी अज्ञानता को दूर करना होगा,
मतलब ग्रामीण क्षेत्रों में अभी भी जागरूकता की बहुत ज़रूरत है उसके।
जागरूकता की। और मैं समझ रहा हूँ कि इसीलिए अभियान चला रहा हूँ और इसीलिए हम यहाँ बैठे हुए हैं ताकि लोग अधिक से अधिक जागरूक हों।
जी जी जी।
सिर्फ क्वांटिटी से फ़र्क नहीं पड़ता कि आपके यहाँ क्वांटिटी बहुत है, बहुत मात्रा में आपके अनाज और फल होते हैं, बात ये क्वालिटी का भोजन होना चाहिए।
क्वालिटी मेन ज़रूरी है। क्वालिटी को। डॉक्टर साहब आपसे इस विषय पर और चर्चा जारी रहेगी। यहाँ एक छोटा सा विराम लेते हैं। दर्शकों एक छोटा सा विराम ले रहे हैं और उसके बाद तुरंत हाजिर होते हैं। जी।
वंदे मातरम वंदे मातरम।
अरे सर सर
वंदे मातरं वंदे मातरम्।
सुजलां सुफलां मलयज शीतलां सस्यश्यामलां मातरम। वंदे मातरम वंदे मातरम।
वंदे मातरं वंदे मातरम्।
शुभ्रज्योत्स्ना पुलकितयामिनीम्। सुहासिनीं सुमधुरभाषिणीं सुखदां वरदां मातरम्। वंदे मातरम वंदे मातरम।
वंदे मातरं वंदे मातरम्।
दर्शकों, विराम के बाद एक बार फिर आपका बहुत बहुत स्वागत है। कार्यक्रम आपका अपना चल रहा है, आपकी बातें, और विषय है सही पोषण देश रोशन। हमारे साथ हैं छत्तीसगढ़ के जाने माने वरिष्ठ चिकित्सक डॉक्टर अजय सहाय जी। सहाय साहब, एक बार फिर विराम के बाद बहुत बहुत स्वागत।
Thank you.
विराम पर जाने से पहले बहुत सारी बातें हमने की और बहुत महत्वपूर्ण बातें की हैं जो दर्शकों तक पहुंची हैं। अब मैं यहाँ पर थोड़ा सा ये जानना चाहूँगा, पिछले दिनों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने विशेष तौर पर मन की बातें कार्यक्रम में एक कड़ी में उन्होंने छत्तीसगढ़ के मिलेट्स की बात की थी, श्री अन्न की बात की थी, और उन्होंने कहा था कि जो छत्तीसगढ़ के लोग हैं वो मिलेट्स का जो उपयोग करते हैं, यही वजह है कि वहाँ पर बहुत अच्छे जो स्वास्थ्य के परिणाम हैं वो भी देखने को मिलते हैं और लोग एक प्रकार से उनको ये कहना था कि बहुत सुपोषित हैं। आपकी उपस्थिति का लाभ लेते हुए मैं जानना चाहूँगा कि ये जो मिलेट्स की बात प्रधानमंत्री जी ने की है, ये कितनी महत्वपूर्ण है और लोगों को किस तरह से इसे अपने जीवन में आत्मसात करने की ज़रूरत है।
मिलेट्स के बारे में जितनी हम प्रशंसा करें, उसकी क्वालिटीज़ के बारे में उतनी कम है।
हम्म।
और छत्तीसगढ़ इसमें पूरे देश में अव्वल है मिलेट्स की खेती के लिए।
जी।
मिलेट्स का मतलब होता है खड़ा अनाज या कुछ लोग बड़ा अनाज, जिसको हमारे मोदी जी ने इसको श्री अन्न का एक नया नाम दिया है।
हम्म। जी, जी।
तो ये होते हैं आपके कोदो है, बाजरा है, ये सब खड़े अनाज में आते हैं।
हम्म।
तो पहले क्या होता था कि गाँव वाले या जो पहाड़ी क्षेत्र में रहते वही लोग इसका सेवन करते थे, इसकी जानकारी का अभाव था लोगों को। लेकिन अभी की रिसर्च पता चली जब हमने देखा कि शहर में लाइफ स्टाइल डिसऑर्डर ज़्यादा आ रहे हैं और गांव में सुविधाएं कम मिलती फिर भी लोग स्वस्थ रहते हैं, ऐसा क्यों? तो पता चला ये लोग जो है ना मिलेट्स का यानी बड़े अनाज का यानी खड़े अनाज का सेवन ज़्यादा करते हैं।
ज़्यादा करते हैं।
ये वो अनाज है जो पहाड़ी क्षेत्र में भी बड़ी आसानी से उगाते हैं, साल में कई बार फसल देते हैं। इनको ना तो पानी की ज़्यादा आवश्यकता होती, ना इनको खातू की यानी खाद की आवश्यकता होती। ये बड़ी तेज़ी से ग्रो करते हैं।
जी।
और बाद में जिनका एनालिसिस किया गया तो पता चला कि ये तो आपके फाइबर से भरपूर हैं, फाइबर प्रचुर मात्रा में। अगर फाइबर इसमें होते हैं, मतलब फाइबर क्या होता है, जो हमारे पेट की झाड़ू लगाता है, सफाई करता है।
हम्म।
तो अगर आप फाइबर वाले भोजन पदार्थ, भोज पदार्थों का आप सेवन करते हैं तो ये पेट में जो हम जो भी उल्टा सीधा खा लेते हैं उसको एब्जॉर्ब नहीं होने देते, उसकी झाड़ू लगा के शरीर से बाहर निकाल देते हैं।
जी, जी। हम्म।
ये देखा गया इनमें प्रोटीन प्रचुर मात्रा में है, कार्बोहाइड्रेट उतनी मात्रा में जितना हमको चाहिए, वसा नहीं है, और जो भी इनमें आपके माइक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं वो आपके आयरन हैं, उसमें कैल्शियम है, और ये हमारे शरीर में जो एनीमिया की कंडीशन को पैदा नहीं होने देते, खून की कमी को होने नहीं देते।
हम्म। नहीं होने देते।
दूसरा, हड्डियों को मजबूत बनाते हैं, ये कोलेस्ट्रॉल को शरीर में कम करते हैं, झाड़ू लगाने का काम करते हैं, खून से कोलेस्ट्रॉल बाहर निकालते हैं।
हम्म।
अगर कोलेस्ट्रॉल बढ़ता तो हमको आपको सबको मालूम है कि कोलेस्ट्रॉल एक इतनी बुरी चीज़ है जो नसों में जम जाती, खून की नसों में, इससे ये खून की नसें चोक होने लगती, इनमें रक्त का दौरा अवरुद्ध होता है और जब भी खून का दौरा अवरुद्ध होगा तो हार्ट अटैक, ब्रेन अटैक यानी लकवा जैसी बीमारियाँ उत्पन्न होती।
जी, जी।
तो कोदो हमारे बहुत काम की चीज़ है और बहुत आसानी से पैदा होती है, पौष्टिक गुणों से भरपूर है, इसको पकाना आसान है, इसको आप कभी भी रोटी के रूप में, चावल के रूप में या दूसरे किसी भी रूप में आप इसके नाना प्रकार के व्यंजन बना सकते हैं।
हुँ। हुँ, हुँ।
इसीलिए कोदो की खेती को सिर्फ देश में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में आपको इसको पब्लिसिटी इसकी करनी चाहिए।
जी, तो ये तो बिल्कुल सही कहा आपने कि मिलेट्स जो हैं उसका उपयोग जितना अधिक से अधिक किया जा सके अपने खान-पान में, वो करना चाहिए। अब मैं आपसे यहाँ पर ये भी जानना चाहूँगा कि अ, खान-पान के साथ-साथ हम लोग ये देख रहे हैं कि अगर एक बार फिर मैं ग्रामीण और शहरी क्षेत्र की बात करूँ तो यहाँ पर अ, मोटापे की समस्या बहुत ज़्यादा दिखाई दे रही है। बच्चों में बहुत ज़्यादा फैटी आ रहा है और जैसा कि आपने शुरू में भी कहा कि मोटापा कई बीमारियों की जड़ है। तो क्या ये जो फैटीनेस आ रही है बच्चों में, जो ओबेसिटी बढ़ रही है, तो उसका रीज़न क्या अ, यही जंक फूड और ये सब, या यूँ कहना चाहिए कि जो आपने कहा है कि क्वालिटी फूड नहीं खा रहे हैं, क्वांटिटी खा रहे हैं, जंक फूड खा रहे हैं और आजकल दुनिया जहाँ की जो मार्केट में चीज़ें आ रही हैं, उसकी वजह है?
क्या होता है कि भोजन को स्वादिष्ट बनाने के लिए बहुत सारा उसमें घी तेल डाल दिया जाता है, मैदा का उपयोग करते हैं।
हुँ।
तीन सफ़ेद जहर हैं, एक जहर है नमक, जिसको ज़्यादा खाने से बीपी बढ़ता है, बीपी बढ़ेगा तो हार्ट की समस्या होंगी।
हुँ।
दूसरा आपकी होती शक्कर, शक्कर बढ़ेगी तो इससे डायबिटीज़ आपकी बिगड़ने का डर होता है और अगर आप शक्कर या मीठी चीज़ों का ज़्यादा सेवन करते हैं तो ये शरीर हमारा एक कम, हर कोशिका हमारी कंप्यूटराइज्ड है, उतना ही ग्लूकोज स्वीकार करेगी जितनी उसको एनर्जी शरीर को चाहिए और बाकी ये चर्बी के रूप में एकत्रित होती होने लगती है।
जी।
तो पहले हम सोचते थे कि सिर्फ शरीर मोटा हो रहा है तो शरीर में चर्बी एकत्रित हो रही, आज अभी लेटेस्ट जो जानकारी है ये चर्बी लीवर में भी लोगों को जमने लगती, जिसको फैटी लीवर बोलते हैं।
हुँ। Fatty liver, yes, yes, yes.
हम्म, कई बार हम सोचते हैं कि ये तो पतला दुबला है, फिर इसको हार्ट अटैक क्यों हो गया, इसको लकवा क्यों मार गया, इसके शरीर के अंदरूनी अंगों में चर्बी ज़्यादा है, ऊपर की हमको दिखाई नहीं दे रही।
हाँ। हुँ।
इसीलिए नाना प्रकार की जांचें की जाती हैं, बीच बीच हम कहते हैं पीरियोडिक चेकअप करते रहो। तो हम जब ओवर ईटिंग करते हैं, ज़्यादा खाते हैं या ऐसा खाना खाते हैं जिसमें घी तेल ज़्यादा हो, नमक की मात्रा ज़्यादा हो या बहुत ज़्यादा खाते हैं, तो चर्बी के रूप में एकत्रित होने लगता है।
हुँ।
तो आप जब चर्बी ज़्यादा होगी तो हमारा शरीर भारी होने लगेगा। मैं जानकारी के लिए बता दूँ कि अगर एक किलो चर्बी एक्स्ट्रा शरीर में जम गई तो उस एक किलो चर्बी को पूरा खून फेंकने के लिए कम से कम हार्ट को 300 किलोमीटर नलिकाओं का एक्स्ट्रा जाल बिछाना पड़ता है।
जी। हुँ।
यानी रायपुर से नागपुर तक आपको पाइपलाइन डालनी पड़ती। तो सोचिए Heart पे कितना लोड पड़ेगा।
My God!
अगर आपकी 10 किलो चर्बी ज़्यादा, 10 किलो ओवरवेट हैं आप, तो इसका मतलब ये कि आप 10 किलो का बोझा अपने कंधों पे लेकर रोज घूम रहे हैं।
Yes, yes. हुँ, हुँ।
इतना जब बोझ आपके घुटनों पे पड़ेगा तो घुटने खराब होंगे, आर्थराइटिस होगा। और जब चर्बी की मात्रा ज़्यादा होगी तो उसकी ब्लड सप्लाई देने के लिए हार्ट को बहुत ज़्यादा काम करना पड़ेगा, हार्ट अटैक की समस्या आएंगी। और उसके बाद आपको मैंने बताया ब्रेन अटैक हो सकता है, लकवा मार सकता है। और जब भी चर्बी ज़्यादा होती तो हार्ट को बहुत ज़्यादा काम करना पड़ता है, तो इनको हाई ब्लड प्रेशर होगा, हाई बीपी होगा, तो कार्डियक फेलुअर की स्थिति डेवलप हो सकती। तो ये जो मोटापा है ये सारी बीमारियों की जड़ है। ये
बिल्कुल सही कहा डॉक्टर साहब आपने। अब मैं यहाँ पर कुछ एक सामान्य बातों की अगर तरफ ध्यान करूँ, जो हमारे घर में बड़े बुजुर्ग लोग हैं वो पुराने समय में बोलते आए हैं कि हमेशा गर्म खाना खाना चाहिए, हमेशा कम नमक वाला खाना खाना चाहिए, या एक वो सेंधा नमक जो इस्तेमाल करते हैं आमतौर से आजकल सिर्फ उपवास वगैरह में इस्तेमाल होता है, तो वो करना चाहिए। शक्कर की जगह वो गुड़ की सलाह देते थे कि गुड़ का उपयोग ज़्यादा से ज़्यादा करना चाहिए। लेकिन कालांतर में समय के साथ में बहुत सारी चीज़ें बदलती गई, कई बार उपलब्धता वाली बात आती है और कई बार जो आपने कहा कि लाइफ स्टाइल, हाँ, तो लाइफ स्टाइल भी उसके लिए बहुत सारा जिम्मेदार है।
मान्यताओं की और मान्यताओं की बात आती है।
तो अब मैं सीधे-सीधे ये कहना चाहूँगा कि अपने दर्शकों को मैं आपसे ये जानकारी दिलाना चाहूँगा कि सुपोषण के लिए मिलेट्स के अलावा क्या कुछ बातें ध्यान में रखनी चाहिए।
देखिए, सबसे बढ़िया तो ये है जो हम लोग सबको जानकारी देते हैं और ख़ास तौर से जो लोग बीपी के पेशेंट हैं, हार्ट पेशेंट है, डायबिटीज़ के पेशेंट हैं, हम उनको कहते हैं कि तुम्हारी एक हम थाली सजा देते हैं, भोजन की थाली। भोजन की थाली में 50 परसेंट आपकी हरी सब्जियां, रंग बिरंगी सब्जियां और रंग बिरंगे फ्रूट्स होने चाहिए। तो आपने 50 परसेंट तो आपका जो पेट भर रहा है सलाद से, हरी सब्जियों से और ताज़े फलों से, मैंने ताज़े फलों की बात की।
यस।
अब बच गया 50 परसेंट। फिफ्टी परसेंट में 25 परसेंट आप लीजिए दालें, और दाल जो आप पकाते हैं तो उसमें आप पतली दाल लीजिए। आप जितनी दाल में पानी ज़्यादा होगा उतनी जल्दी आपकी भूख शांत होगी, क्योंकि दाल में भी आखिर प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट वगैरह होते हैं।
जी।
तो आपने बचे 25 परसेंट में दालें ली पतली, और मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट्स लिए, दूध और दूध से बनी चीज़ें, छाछ है, दही है, पनीर है, ये हमारे लिए अच्छी है।
हम्म।
लेकिन ऐसा दूध वाला प्रोडक्ट मत लें जिसमें मलाई ज़्यादा है, वसा ज़्यादा, उनसे बचना चाहिए।
जी।
और जो 25 परसेंट बच गई वो हम रिकमेंड करते हैं कि आप जो है ना रोटी और चावल से लीजिए। यानी आपके थाने खाने में, थाली में 50 परसेंट हरी सब्जियां, सलाद हो, फ्रूट्स हो, 25 परसेंट आपकी दाल और मिल्क प्रोडक्ट्स हो, और 25 परसेंट में गेहूं और चावल हो। तो अगर आप ऐसा लेते हैं और आप पर आप जो ट्रांस फैट्स और घी तेल वाली चीज़ें कम लेते हैं आप, और आप नमक का सेवन कम करते हैं, मैंने बंद करने नहीं बोला, इंसान पैदा हुआ है, सारे शौक पूरे करिए, लेकिन रोज़ रोज़ मत लीजिए, कभी कभार अच्छा लगता है, हफ्ते पंद्रह दिन में एक बार।
हम्म। हम्म।
और आप उसमें नमक की मात्रा कम लें, शक्कर की मात्रा कम लें, तो ये आपके लिए एक संतुलित आहार वाली थाली बनती है।
जी।
अभी आपने सेंधा नमक बोला, फिर गुड़ बोला, अल्टीमेटली घूम फिर के शरीर में ये उसी में कन्वर्ट हो जाएंगे। किसी में किसी की मात्रा कम है, कुछ ज़्यादा है, तो क्यों ना हम कोई भी चीज़ ले रहे हैं लेकिन उसकी मात्रा कम से कम लें।
जी।
आप देखिए, जानवर होते हैं, गाय घास चरती है और आपने बकरी को देखिए, ये लोग नहीं बीमार होते, कहाँ डॉक्टर के पास जाते हैं, रेयरली बीमार होते हैं, क्योंकि लोग घास चरते हैं, सब्जियाँ खाते हैं, ये लोग किसी चीज़ की अधिकता नहीं करते।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
आप अपने घर के डॉगी को आप खूब सारा खाना दीजिए, वो उतना ही खाएगा जितनी ज़रूरत है, नहीं तो मुंह फेर लेगा।
जी। हाँ, फिर लेगा, यस।
तो हम ओवर ईटिंग करते हैं, इसीलिए हम बीमार होते हैं, इसीलिए हम डॉक्टर के पास जाते हैं।
यस।
तो हमको थोड़ी बहुत प्रेरणा प्रकृति से भी सीख लेनी चाहिए।
बिल्कुल होनी चाहिए। डॉक्टर साहब, जब सुपोषण की बात हो रही है और देश रोशन की बात हो रही है, तो एक बात के जिक्र के बगैर मैं समझता हूँ ये बात अधूरी रह जाएगी। बालिकाओं के सुपोषण के लिए विशेष तौर पर योजनाएं भी चल रही हैं, बहुत सारी सरकारी योजनाएं, और उसे ध्यान भी रखा जाता है। आप खुद एक वरिष्ठ चिकित्सक हैं, बालिकाओं के सुपोषण के लिए क्यों कुछ और क्या कुछ किया जा सकता है, विशेष ध्यान देने वाली बात है।
देखिए, हमारे जो ये सही पोषण देश रोशन जो ये आपकी जो अभियान चलाया जा रहा है पिछले तीन साल से, और पूरे सितंबर माह में तो इसके बहुत सारे कार्यक्रम होते हैं।
हम्म।
ये सितंबर अवेयरनेस के लिए ये महीना घोषित किया गया है।
जी।
तो इसमें टारगेटेड ग्रुप कौन से हैं? एक तो गर्भवती महिलाएं, दूसरा जो स्तनपान करा रही हैं वो महिलाएं, क्योंकि जो स्तनपान कराती हैं तो जो उनका शिशु है वो बहुत ज़्यादा एनर्जी खींच लेता है स्तन के दूध के रूप में, तो इनको पोषण की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है।
हम्म। हम्म।
तीसरी किशोरियाँ जो आपने अभी की, होता यह है कि किशोरियाँ जो होती हैं इनके तेज़ी से बढ़ने की उम्र होती है, और दूसरा बारह तेरह साल की उम्र में इनके शरीर में चेंजेज आते हैं, इनको माहवारी यानी मेंसेस यानी पीरियड्स स्टार्ट होते हैं।
जी।
तो ये जो हर बार इनके पीरियड्स आते हैं और ये बहुत बड़ा एक ये जीवन मोड़ आता है इनके जब इनको पीरियड्स चालू होता है, तो इस समय ये मेंटली डिस्टर्ब होती हैं।
हम्म। जी, जी।
दो ही मतलब महिलाओं में दो ही समय बहुत एक थोड़े से तकलीफदायक होते हैं, एक पीरियड्स का स्टार्ट होना और एक पीरियड्स का बंद होना यानी मेनोपॉज।
दोनों।
किशोरी महिलाओं में बढ़ती उम्र है, मानसिक और शारीरिक विकास हो रहा है, इनको मेंसेस से ब्लड लॉस होता है, उसमें आयरन लॉस होता है, कैल्शियम लॉस होता है, इसलिए ये लोग टारगेटेड हैं। इनको अगर अभी से आप शिक्षित करेंगे भोजन के बारे में और संतुलित भोजन के बारे में और रिक्वायरमेंट्स के बारे में, तो एक बार ये सीख लेंगी तो उसके बाद इनकी ज़िंदगी आसान और स्वस्थ रहेगी।
जी तो डॉक्टर साहब, मैं समझता हूँ कि एक सीमित जो समय अवधि हमारे पास थी उस पर सही पोषण देश रोशन इस विषय पर आपने स्टूडियो में आकर के जो हमारे दर्शकों को महत्वपूर्ण जानकारी दी, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और दर्शकों, आपसे यही कहना चाहेंगे, कार्यक्रम की आज की इस कड़ी में जो कुछ जानकारियाँ आप तक पहुंची हैं उस पर अमल कीजिए, उसे अपने जीवन में उतारिए और सही पोषण देश रोशन के साथ साथ आप स्वयं भी स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। कार्यक्रम की आज की इस कड़ी से दीजिए अनुमति। नमस्कार।
सर आपके साथ मैं क्या है कि।
मेरी अपनी सबकी है ये, मेरी अपनी सबकी है ये, आज ही नहीं कल की है ये, अपने हक अधिकार दिलाती। आपकी बातें आपकी बातें आपकी बातें आपकी बातें। हर मुश्किल का हल है सुझाती, जीने की एक राह दिखाती, अंधियारे में राह दिखाती। आपकी बातें। आपकी बातें।